राजस्थान के जयपुर जिले में एक दुकानदार होता है जिसका नाम सोहनलाल था। की उम्र इक्यावन वर्ष की होगी। सोहनलाल एक व्यापारी होता है। उसका घर आलीशान था। उसको अपने व्यापार से अच्छी आमदनी हो जाती है, इसलिए उनको पैसे की दिक्कत नहीं रहती। उसके परिवार में वो और उसका 26 साल का एक बेटा ही होता है। उसकी पत्नी काफी समय पहले गुजर चुकी थी। उसका बेटा कोई काम धंधा नहीं करता है, इसलिए उसकी शादी नहीं हो पा रही थी। सोहनलाल इसी बात से परेशान रहता है। सोहनलाल ने अपने सभी दोस्तों को अपने बेटे के लिए लड़की ढूंढने के लिए बोल रखा होता है। एक दिन सोहनलाल के पास दिल्ली से एक व्यापारी आता है और बोलता है, सेठ जी मेरा नाम भोलू सिंह है, मैं दिल्ली से व्यापार के लिए जयपुर आया हूँ। क्या आपके घर में एक महीने किराए पर रह सकता हूँ? सोहनलाल का घर बड़ा था तो उसने मना नहीं किया। पाँच छह दिनों में ही वह व्यापारी सोहनलाल से घुल मिल गया। अब वह व्यापारी जब भी सोहनलाल से मिलता तो उसके चेहरे पर उदासी सी नजर आती। एक दिन सोहनलाल ने उनसे उदास होने का कारण पूछ लिया। तब वह व्यापारी भारी स्वर में बोला, अब क्या बताऊं सेठ जी, मेरे सिर पर पाँच लाख का कर्ज चढ़ गया है। ऊपर से मेरी एक जवान बेटी है, उसकी भी शादी करनी है। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करूं। उसकी शादी में दस पंद्रह लाख से कम खर्च तो होंगे नहीं, और मैं एक गरीब आदमी हूँ, इतने सारे पैसे का इंतजाम कहाँ से कर पाऊंगा। यह कहते हुए उसने अपनी बेटी की तस्वीर दिखाई, रोने लगा। सोहनलाल उसकी बातें सुनकर थोड़ी देर सोच में पड़ गया। चूंकि तस्वीर देखने के बाद सोहनलाल को वह लड़की पसंद आई, इसलिए सोहनलाल ने उससे बोला, देखो भाई, मेरे पास एक उपाय है। अगर तुम अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे से कर दो तो मैं तुम्हारे ऊपर जो भी कर्ज है वो चुका दूंगा। यह बात सुनकर वह व्यक्ति बहुत खुश हुआ और उसने अपनी स्वीकृति दे दी। सोहनलाल अपने बेटे की शादी अपने गांव में ही धूमधाम से करना चाहता था, पर भोलू सिंह के कहने पर वह दिल्ली में शादी करने के लिए तैयार हो गया। भोलू सिंह के कहे अनुसार सोहनलाल ने सिर्फ अपनी फैमिली को लेकर दिल्ली के एक मंदिर में अपने बेटे की शादी भोलू सिंह की बेटी से करवा दी।
शादी के बाद बहू को लेकर सोहनलाल और उसका परिवार अपने घर आ गया। रात को उसके बेटे और बहू की सुहागरात थी। उस रात बहू ने कोई बहाना बनाकर अपने पति को खुद से दूर रखा। अगली दो तीन रातों को भी उसने अपने पति को अपने से दूर रखा। इसी बात से परेशान होकर उसके बेटे ने कहा, पिताजी आपने मेरी शादी किस लड़की से करवा दी है? ये तो मुझे टच करने ही नहीं देती। सोहनलाल ने अपने बेटे को यह बोलकर समझा दिया कि बहू अभी नई नई आई है, बेटा एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम तो लगेगा। फिर अगले ही दिन उसके यहाँ दिल्ली से एक लड़का और एक लड़की आते हैं। वे दोनों बहू के भाई बहन होते हैं। सोहनलाल उन दोनों की खातिरदारी करता है और रात को सोने का प्रबंध भी कर देता है। सुबह जब सोहनलाल उठता है तो देखता है कि बहू और उसके भाई बहन कोई भी घर पर नहीं है। जब वो घर की तलाशी लेता है, पता चलता है कि घर के सभी गहने और पैसे गायब हैं। वे समझ जाते हैं कि ये उनका ही काम है। सोहनलाल तुरंत पुलिस स्टेशन जाता है और उसकी कंप्लेन लिखाता है। कुछ ही दिनों के बाद पुलिस उनको पकड़ लेती है। पुलिस के पूछताछ करने से पता चलता है कि लोगों का एक गिरोह बना हुआ है। ये लोग उन लोगों का पता लगाते हैं और उनको ही टारगेट करते हैं। इनकी शादी नहीं हो रही है, फिर उनकी मजबूरी का फायदा उठाते हैं और उनको लूटने का काम करते हैं। पुलिस ने इस गिरोह में शामिल सभी लोगों को गिरफ्तार कर लिया। पर सोहनलाल ने अफसोस करते हुए कहा, Kirayedar को रखना मुझे महंगा पड़ गया।